लिखो अव लंब लिये गए विनिश्च्यों में प्रतिपादित शिद्धान्तों को बर्तमान मामले में लागू नहीं किया जा सकता जहां तक निस्पादन नियाल द्वारा शेश प्रतिफल जमा करने के लिए समय दिये जाने के प्रक्रम पर निरनीत रिनी को सम्यक सूचना ना भेजने के सम्मंद में किये गए आच्छेप के आधार का सम्मंद है इस पहलू पर मामले के तत्थों को द्रश्टिगत करते हुए विचार किया जाना चाहिए विचारण नियाल ने विनिर्दिस्ट अनुपालन के लिए डिक्री पारित करते समय शेश प्रतिफल का संदाय किये जाने के लिए कोई अवधी नियत नहीं की थी यतापी यह सही है कि सेश प्रतिफल का ऐसा संदाय युक्ति युक्त अवधी के भीतर किया जाना चाहिए तथापी वर्तमान मामले के तत्थों को द्रश्टिगत करते हुए उक्त पहलू अपना महत्व खो देता है जहां यह पाया जाय की आवेदक उक्त अधिनियम की धारा 28 की अधीन शंविदा के विखंडन के अनुतोस के लिए हकदार नहीं है इसके अतरिक्त सेश प्रतिफल के शंदाय के लिए डिक्री में नियत किसी अवधी के अवहाब में मामला ऐसी धनरासी को जमा करनी के लिए विस्तरित समय दिये जाने के अंतरगत आता है चार हजार रुपएं जमा करने की अनुमती के लिए आवेदन प्रैदर्स साथ तारीख तारीख 13 जन्वरी 1997 को फाइल किया गया था और तारीख यह 24 जून 1999 को मंजूर किया गया था संदाई करने के लिए समय चाहने वाला आवेदन प्रैदर्स आठ तारीख 13 अगस्त 1999 को फाइल किया गया था और यह उसी तारीख को मंजूर किया गया था यदपी यह दलिल दी गई है कि तारीख 13 जन्वरी 1997 का आदेश और तारीख 13 अगस्त 1999 का आदेश नरनेद रिणी को सूचना जारी किये बिना पारित किया गया था बाद के मूल प्रतिवादी द्वारा ब्रोध नहीं किया गया था और यह तारीख 24 जन्वरी 1995 को डिक्री हुआ था इसके पास चात निश्पादन कारवाहियों पर वर्ष 1996 में फाइल की गई थी यद्धपी सेज प्रतिफल तारीख 20 अगस्त 1999 को जमा किया गया था तताफी नियायले द्वारा विक्र विलेख तारीख 17 जन्वरी 2009 को निश्पादित किया गया था और कवजा अधिपत्र तारीख 13 नवंबर 2009 को निश्पादित किया गया था किसी भी समय पर मूल प्रतिवादी ने या पस्चात वर्ती किरेता रतन माला फो पारे ने सुचना की तामील ना होने के सम्मंद में कोई शिकायत नहीं की थी माननी उचतम नियाले द्वारा नियाले के समक्ष के आवेदक को वास्तविक किरेता नहीं माना गया था और इसलिए यह अभी निर्धारित किया जाता है कि वह पुक्त अधिनियम की धारा 28 के अधिहिन संविदा के विखंडन के अनुतोस के लिए भी हकदार है स्टॉप